हाय दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्तों महेंद्र सिंह स्वागत करता हूं दोस्तों Mukesh Mahendra education चैनल पर। और दोस्तों आज मैं आपके सामने एक ज़बरदस्त क्लास लेकर आया हूं दोस्तों Politicalscience की। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने लेकर आया हूं। अब आप कहेंगे भाई क्वेश्चन तो मैंने दिख रही है को नहीं है। अरे दोस्तों क्वेश्चन को नहीं है, अरे सिर्फ चैप्टर को नाम लिख रही क्यों है। जैसे कोई भी पॉइंट मैंने लिखा है, जैसे ताशकंद समझौता, शिमला समझौता, नाटो सीटो सेंटो, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व व्यापार संगठन, विश्व बैंक, परमाणु अप्रसार संधि, सीमित परमाणु परीक्षण संधि, भारत और सोवियत संघ, गुटनिरपेक्ष आंदोलन, सिंधु जल संधि और स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री, संपूर्ण क्रांति का आह्वान, संयुक्त राष्ट्र संघ प्रमुख नारे दिए हुए हैं। अब आप कहेंगे बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छा किया आपने, तो बिल्कुल दोस्तों मैंने आपके लिए बहुत ही अच्छा किया है क्योंकि आपके कमेंट आ रहे थे, ठीक है। दो तीन भाई और भाई और बहनों ने कमेंट किया था कि आप क्या कीजिएगा, एक वीडियो के अंदर प्रमुख जितने भी जो संधियां हुई है वो लेकर आइएगा। तो दोस्तों मैंने संधियां कुछ जो मुझे मोस्ट लगी वो लेकर आया हूं और बाकी जो कुछ पॉइंट मैंने लिए हैं दोस्तों जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इनको आप अच्छे से याद करना दोस्तों, एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और आज हमारी टेस्ट सीरीज है दोस्तों, ग्यारहवीं टेस्ट सीरीज वेरी इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिए दोस्तों, रट्टा लगा लीजिए रट्टा, ठीक है, अच्छी तरीके से। पुष्पा राज झुकेगा नहीं साला, एक एक को याद कर लेगा। बिल्कुल दोस्तों सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं ताशकंद समझौता। अगर क्वेश्चन गलत हो जावे तो फिर मुझे कहना दोस्तों, ताशकंद समझौते से रिलेटेड कोई भी किसी भी प्रकार का प्रश्न बन जाए और गलत हो जावे तो फिर मुझे कहना, वेरी इंपॉर्टेंट है। ताशकंद ताशकंद समझौते जितने भी क्वेश्चन बनते हैं मैं करवाने वाला हूं दोस्तों। एक क्वेश्चन को फुल एक्सप्लेन करूंगा, आप घबराने की जरूरत नहीं है दोस्तों, मेरे साथ जुड़े हुए तो बिल्कुल दोस्तों टेंशन क्यों लेते हो लेते हो एक एक क्वेश्चन को अच्छे से करवाऊंगा मैं, ठीक है। यहां पर आया है क्वेश्चन ताशकंद समझौता। एक प्रश्न किस प्रकार से पूछा जा सकता है मैं सभी तरीकों को बताने वाला हूं। पूछा जाएगा कि ताशकंद समझौता कब हुआ, किस किस के मध्य हुआ, ताशकंद समझौते के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे, ताशकंद समझौते के समय पाकिस्तान के प्रधानमंत्री कौन थे, ताशकंद समझौता किसने करवाया था, ठीक है, ताशकंद समझौता के समय किस प्रधानमंत्री की मृत्यु हो गई थी। अब कैसे भी प्रश्न पूछे लेकिन दोस्तों राइट करना है। पुष्पा राज झुकेगा नहीं सारा, न झुकेगा न झुकने देगा। देखो दोस्तों ताशकंद समझौता, सीधा सा प्रश्न पूछे कि ताशकंद जो समझौता ये कब हुआ था, तो आप सभी को पता होगा दस दोस्तों दस जनवरी दस जनवरी कब हुआ था, दस जनवरी दस जनवरी दस जनवरी को ताशकंद समझौता हुआ था। अब पिछली जो डेट है वो मैं भूल गया हूं दोस्तों, लेकिन भूलूंगा नहीं दोस्तों, पुष्पा राज कभी भूलता नहीं है, ध्यान रखिएगा। ताशकंद समझौता हुआ था दस जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को। कब हुआ था दोस्तों? दस जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को ताशकंद समझौता हुआ था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ताशकंद समझौता कब हुआ तो दस जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को ताशकंद समझौता हुआ था।
अब दोस्तों प्रश्न पूछी जाए कि जो ताशकंद समझौता है ये किस किस के मध्य हुआ, तो भारत और पाकिस्तान के मध्य हुआ दोस्तों ताशकंद समझौता। ध्यान रखेंगे ताशकंद समझौता किस किस के मध्य हुआ, तो भारत और पाकिस्तान के मध्य हुआ। अब प्रश्न पूछा जाएगा कि ताशकंद समझौते के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे, तो ताशकंद समझौते के समय भारत के प्रधानमंत्री थे लाल बहादुर शास्त्री। ध्यान रखेंगे भारत के प्रधानमंत्री थे लाल बहादुर शास्त्री। और प्रश्न पूछा जाएगा कि किस समझौते के दौरान भारत भारत के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु हो गई थी, तो ताशकंद समझौते में ही दोस्तों भारत के प्रधानमंत्री यानी कि लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु हो जाती है। तो और आपको पूछा जाए कि ताशकंद समझौते के दौरान पाकिस्तान के प्रधानमंत्री कौन थे, तो अयूब खान थे दोस्तों पाकिस्तान के उस समय प्रधानमंत्री। आपको पूछा जाए कि जो ताशकंद समझौता है ये कहाँ हुआ था, तो ये समझौता हुआ था ताशकंद में। ये समझौता कहाँ होता है, तो ये ताशकंद में होता है। और ताशकंद जो है दोस्तों ये उज्बेकिस्तान की राजधानी है, ठीक है। अब आपको पूछा जाए कि जो ताशकंद समझौता है ये किसने करवाया था, तो सोवियत संघ ने यह ताशकंद समझौता करवाया था दोस्तों। ध्यान रख लेना, मैं एक एक क्वेश्चन को अच्छे तरीके से बता रहा हूं। पुष्पा राज झुका है ना झुकने देगा दोस्तों। सॉरी दोस्तों मैं झुक गया, ठीक है, लेकिन अब नहीं झुकेगा दोस्तों, आगे से ध्यान रखेगा, पुष्पा राज नहीं झुकेगा, ठीक है। तो ताशकंद समझौता कब हुआ था, प्रश्न कैसे भी पूछे तो देखेगा गलत नहीं होना चाहिए। ताशकंद समझौता की पहली बात, ताशकंद समझौता दस जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को हुआ। क्यों देख रहे हो, सिर्फ देख ही रहे हो, बोलो पीछे पीछे बोलो, एक बार फटाफट बोलो, सभी पीछे पीछे बोलो। ताशकंद समझौता कब हुआ? दस जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को हुआ। बोलो सभी, ताशकंद समझौता दस जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को हुआ, पहली बात। दूसरी बात, ताशकंद समझौता कब हुआ? दस जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को हुआ। कहां हुआ था? पहले देखते हैं किस किस के मध्य हुआ, तो भारत और पाकिस्तान के बीच ताशकंद समझौता हुआ। तीसरी बात, ताशकंद जो समझौता है उसके ताशकंद सम, ताशकंद समझौते के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? लाल बहादुर शास्त्री। पाकिस्तान के कौन थे? अयूब खान। ताशकंद समझौता जो है वो किसने करवाया था? सोवियत संघ ने करवाया था। छठी बात, ताशकंद जो समझौता है, ठीक है, ताशकंद में हुआ था, जो उज्बेकिस्तान की राजधानी थी ताशकंद, वहां यह ताशकंद समझौता हुआ था। अब आपको पूछा जाए कि लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु किस समझौते के दौरान होती है, तो ताशकंद में दोस्तों ताशकंद समझौता के दौरान लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु हो जावे। वाह यार, ताशकंद समझौता से रिलेटेड हमारा तो प्रश्न सब याद हो गया। बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों याद हो गया, ठीक है, नहीं याद हो गया, मैंने पता था ना, सबने याद हो गया। आगे देखते हैं, पुष्पा राज झुकेगा नहीं ना साला, इसलिए याद हो जाते हैं। शिमला समझौता कब हुआ बताओ दोस्तों? शिमला समझौता कब हुआ था? शिमला समझौता सबने पता भाई, अब ताशकंद समझौता रिलेटेड पर्सन यही बनने वाले हैं, एक भी गलत नहीं होना चाहिए दोस्तों, मारो पढ़ रहे हो तो गलत नहीं होना चाहिए। आगे है शिमला समझौता। कब हुआ था शिमला समझौता? सुनो मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, शिमला समझौता हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर। कब हुआ था? उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था दोस्तों शिमला समझौता। ध्यान रखेंगे, शिमला समझौता हुआ था तीन जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को। तीन जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को शिमला समझौता हुआ था मेरे प्यारे दोस्तों। और आपको बता दूं कि भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता हुआ था, ठीक है। तीन जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता हुआ था। और मैं ये भी बता दूं जानकारी के लिए कि शिमला समझौता के समय, शिमला समझौता जब हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर, तो उस समय भारत के प्राइम मिनिस्टर, प्रधानमंत्री जो है इंदिरा गांधी जी थे। उस समय मैं चाय बेच रहा था, ठीक है, ध्यान रखिएगा, नरेंद्र मोदी जी कह रहे हैं। चलो तो देखिएगा शिमला समझौता कब हुआ? तीन जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को हुआ था। किस किस के मध्य हुआ? भारत और पाकिस्तान के मध्य हुआ। उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे इंदिरा गांधी जी। इसके बाद आपको पूछा जाएगा कि पाकिस्तान के कौन थे उस समय? जुल्फिकार अली भुट्टो, जुल्फिकार अली भुट्टो थे, ध्यान रखना दोस्तों। तो ये प्रश्न आपको देखो ताशकंद और शिमला समझौता से रिलेटेड मैंने बताए हैं। अब दोस्तों आपके सामने शीत युद्ध का दौर जो चैप्टर नंबर वन है, वी बड़े क्वेश्चन भी बन सके, ठीक है, क्या बन सके? देखो दोस्तों आपको पूछा जा सकता है कि अमेरिका द्वारा बनाए गए सैन्य संगठनों के नाम बताते हुए उनका विस्तार से वर्णन करो। और दोस्तों बिल्कुल बन सके तो ये अपना ने याद करना दोस्तों, नाटो है, सीटो है, सेंटो है। बड़ो प्रश्न बने तो भी कर लेनो है, छोटो प्रश्न बने तो भी कर लेनो, गलत नहीं करना दोस्तों, ध्यान रख लो, गलत तो करना ही को नहीं है, ठीक है। सब पहले पूछी जाए नाटो। अब नाटा के कब नाटो बना था दोस्तों? नाटो देखो दोस्तों, NATO NATO NATO, N A T O NATO. N से आपको ध्यान रखना नॉर्थ, ए से आपको ध्यान रखना अटलांटिक, टी से आपको ध्यान रखना ट्रेटी, ओ से आपको ध्यान रखना ऑर्गेनाइजेशन। अरे दोस्तों इंग्लिश ने छोड़ो परी, हिंदी में ध्यान रखना दोस्तों। उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन, नाटो का पूरा नाम क्या है? उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन, नॉर्थ अटलांटिक ट्रेटी ऑर्गेनाइजेशन। अब दोस्तों प्रश्न पूछीजिए कि बताओ नाटो की स्थापना कब हुई थी? तो नाटो की स्थापना हुई थी चार अप्रैल उन्नीस सौ उनपचास को। कब हुई थी? चार अप्रैल उन्नीस सौ उनपचास में नाटो की स्थापना हुई थी दोस्तों। अब देखिएगा, मन तो पतो मन तो याद हो गया है, नाटो की बात कर रहे हो तो नाटो में आपको और ध्यान रखना है कि नाटो का उद्देश्य क्या था। नाटो का उद्देश्य था सभी सदस्य मिलजुल कर रहेंगे, एक दूसरे की मदद करेंगे, अगर एक पर हमलो हो गयो तो सब साथ मिलकर मुकाबलो केरा में, ठीक है। वो नाटो को प्रमुख उद्देश्य ही हो। दूसरो सैन्य संगठन ही अमेरिका को, वो ही सीटो। देखो दोस्तों SEATO, South East Asia Treaty Organisation, दक्षिण पूर्व एशियाई संधि संगठन, वो सीटो को पूरा नाम हो गयो दोस्तों।
अब आपको प्रश्न पूछीजिए कि सीटो की स्थापना कब हुई थी, तो सीटो की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौवन के अंदर, उन्नीस सौ चौवन के अंदर। अब मैं बात करता हूं सेंटो की। सेंटो का पूरा नाम है सेंट्रल ट्रेटी ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि केंद्रीय संधि संगठन। वो सेंटो को पूरा नाम हो गयो। अब सेंटो की स्थापना पूछे तो उन्नीस सौ पचपन में सेंटो की स्थापना होती है। तो यहां पर हमने क्या देखे, हमने देखे अमेरिका द्वारा बनाए गए प्रमुख सैन्य संगठन नाटो, सीटो, सेंटो। प्रश्न बढ़ने वाला है, सौ प्रतिशत बढ़ने वाला है दोस्तों, रट्टा लगा लेना दोस्तों, रट्टा। इसके बाद है आपके सामने वार्सा संधि। जो वार्सा संधि है इसे वार्सा पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। वार्सा संधि को वार्सा पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है और इसकी जो स्थापना होती है वो होती है उन्नीस सौ पचपन में, ठीक है। उन्नीस सौ पचपन के अंदर दोस्तों किसकी स्थापना होती है, अपने वार्सा संधि की, जो वार्सा पैक्ट के नाम से भी जानी जाती है। यह सोवियत संघ द्वारा बनाया गया एक संगठन था, सैन्य संगठन वार्सा संधि। इसका क्या उद्देश्य था, इसका प्रमुख उद्देश्य था दोस्तों नाटो का मुकाबला करना। अमेरिका द्वारा बनाए गए जो सैन्य संगठन नाटो, इसको मुकाबला करना वार्सा संधि को मुख्य उद्देश्य ही हो। इसके बारे में मैं बात करूं, नाटो की बात करूं दोस्तों, तो नाटो की स्थापना चार अप्रैल उन्नीस सौ उनपचास को हुई थी। तो स्थापना के समय नाटो में कुल कितने सदस्य थे, तो नाटो में सदस्य थे दोस्तों बारह। लेकिन दोस्तों कुल कितने सदस्य हैं अब तक नाटो में, तो नाटो में तीस सदस्य। ध्यान रखना दोस्तों, मैं जो बोल रहा हूं वह ना रट्टा लगाना दोस्तों, रट्टा लगा लेना अच्छे से, ठीक है। चलो पीलू सिंह चलो जा बाहर चलो जा, तो पीलू सिंह है बाहर चल बाहर चल। हाँ, इसके बाद ये प्रमुख क्वेश्चन आपको ध्यान रखने हैं। तो यहाँ पर नाटो, सीटो, सेंटो के बारे में हमने देखा और वार्सा संधि के बारे में देखा दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बढ़ने वाले हैं सौ प्रतिशत, इनको अच्छे से आपको याद करना है, ठीक है। इसके बाद ये वार्सा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के, किसकी बात करने वाला हूं, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की। अब आपको एग्जाम में प्रश्न पूछा जाएगा कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब हुई थी, बताओ दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब हुई थी? तो सीधे सो थाने ध्यान रखना है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना उन्नीस सौ चौवालीस में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ चौवालीस में। ध्यान रखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना हुई थी। जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है इस पर हस्ताक्षर कब होते हैं? तो सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को इस पर हस्ताक्षर होते हैं। अगर आपके सामने कोई ऑप्शन वाला वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे उन्नीस सौ चौवालीस में नहीं दिया हो कि भाई स्थापना कब हुई थी, तो उन्नीस सौ पैंतालीस हो तो फिर पैंतालीस आपको करना होगा, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का दोस्तों पूछा जाएगा इसका मुख्यालय कहाँ है, तो वाशिंगटन डीसी, वाशिंगटन डीसी दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष को मुख्यालय है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में कुल कितना सदस्य है? तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में दोस्तों एक सौ नवासी यानी एक सौ नवासी सदस्य है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में। अब आपको प्रश्न पूछीजिए कि जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है इसका कार्य बताओ।
अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का उद्देश्य बताओ, तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के प्रमुख कार्य आप लिख सकते हैं। इसका प्रमुख जो कार्य है वो है अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देना, व्यापार नीति और वित्त व्यवस्था की देखरेख। वित्त व्यवस्था की देखरेख ये इसका प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का कार्य हो गया। इसके बाद मैं बात करता हूं विश्व व्यापार संगठन। विश्व व्यापार संगठन इसकी स्थापना कब होती है? इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ पचानवे में। कब होती है दोस्तों? उन्नीस सौ पंचानवे में दोस्तों विश्व व्यापार संगठन की क्या होती है? स्थापना होती है। ठीक है, अब ये प्रश्न पूछे तो आपके गलत नहीं होना चाहिए। इसके बाद हाँ, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में होगी। अब आपको पूछा जाएगा कि विश्व व्यापार संगठन के कार्य बताओ, तो इसका प्रमुख कार्य है व्यापार के नियम बनाना। ठीक है, व्यापार के नियम बनाना और व्यापार में मदद करना, ये प्रमुख विश्व व्यापार संगठन का प्रमुख कार्य है। इसके अलावा दोस्तों आपको पूछा जाएगा विश्व बैंक, विश्व बैंक की स्थापना कब हुई? तो विश्व बैंक की स्थापना होती है उन्नीस सौ चौवालीस में। विश्व बैंक की स्थापना कब होती है? तो विश्व बैंक की स्थापना उन्नीस सौ चौवालीस में होती है। विश्व बैंक की यदि बात करें तो विश्व बैंक का मुख्यालय बताओ, वाशिंगटन डी सी। इसका भी मुख्यालय वाशिंगटन डी सी है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का वाशिंगटन डी सी है और विश्व बैंक का भी वाशिंगटन डी सी है, ठीक है, मुख्यालय। अब विश्व बैंक का कार्य क्या है? तो विश्व बैंक का कार्य है दोस्तों जैसे लोन देना, ठीक है, ज़्यादा गरीब देशों से लोन वापस नहीं लेता ये। इसके अलावा विकासशील देशों की मदद करना, ये प्रमुख विश्व बैंक का प्रमुख कार्य है। इसके बाद है दोस्तों परमाणु अप्रसार संधि, जो वेरी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछी जाती है। परमाणु अप्रसार संधि कब होती है? परमाणु अप्रसार संधि, तो परमाणु अप्रसार संधि होती है उन्नीस सौ अड़सठ में। कब होती है? उन्नीस सौ अड़सठ में। अब आपको एग्जाम में प्रश्न पूछा जाएगा कि परमाणु अप्रसार संधि उन्नीस सौ अड़सठ में हो गए, ठीक है। अब परमाणु अप्रसार संधि में थे बताओ इस संधि का विरोध किसने किया था? तो भारत ने परमाणु अप्रसार संधि का क्या किया था? विरोध किया था। क्यों किया था विरोध? क्योंकि ये परमाणु शक्ति संपन्न देशों को ही परमाणु हथियार रखने की अनुमति देती थी। कहती हैं कि भाई आगे से कोई परमाणु का उपयोग नहीं करेगा, सिर्फ जिसके पास परमाणु हथियार हैं वो तो कर लीजिए, और बाकी जो नए देश अभी आज़ाद हुए हैं वो परमाणु का उपयोग नहीं करेंगे। जैसे प्रमुख देश थे, जैसे अमेरिका है, फ्रांस है, ब्रिटेन है, सोवियत संघ है, ये तो परमाणु शक्ति संपन्न देश थे। अब ये तो परमाणु का उपयोग करेंगे और जो नए आज़ाद हुए वो परमाणु का उपयोग नहीं करेंगे, ठीक है। ये संधि कह रही थी परमाणु अप्रसार संधि। तब भारत की के मुंह का भोड़ो हूँ भाई, ठीक है, माने पागल बना रही है परमाणु अप्रसार संधि, मुँह तो प्रो विरोध करूँ को। तो भारत ने इस संधि का विरोध किया था परमाणु अप्रसार संधि का। और परमाणु अप्रसार संधि कब हुई थी? उन्नीस सौ अड़सठ में। अब आपको पूछा जाएगा सीमित परमाणु परीक्षण संधि।
सीमित परमाणु परीक्षण संधि कब होती है? सीमित परमाणु परीक्षण संधि पांच अगस्त उन्नीस सौ तिरसठ को संधि हुए। पांच अगस्त उन्नीस सौ तिरसठ को सीमित परमाणु परीक्षण संधि हुए। लागू कब होती है? दस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ को सीमित परमाणु परीक्षण संधि लागू होती है। यह संधि कहाँ होती है? तो यह संधि मास्को में होती है। कहाँ होती है? मास्को में होती है। अब आपको पूछा जाएगा जो सीमित परमाणु परीक्षण संधि है इसे किस नाम से जानते हैं? तो एल टी बी टी के नाम से जानते हैं, एल टी बी टी के नाम से। और जो परमाणु अप्रसार संधि इसे एन पी टी कहते हैं, एन पी टी, और इसे एल टी बी टी कहते हैं। जो सीमित परमाणु परीक्षण संधि है इस पर कितने देशों ने हस्ताक्षर किए थे? तो तीन देशों ने हस्ताक्षर किए थे, अमेरिका, सोवियत संघ और ब्रिटेन। तीन देशों ने इस संधि पर हस्ताक्षर किए थे, सीमित परमाणु परीक्षण संधि पर। तो ये प्रमुख जो क्वेश्चन मैंने बोले आपको याद कर लेने हैं। इसके बाद आगे देखते हैं भारत और सोवियत संघ। भारत और सोवियत संघ से रिलेटेड आपको प्रश्न पूछा जाएगा। देखो भाई और बहनों के कमेंट आ रहे हैं कि संधियां बना दो, ये संधियां इंपॉर्टेंट है, परमाणु अप्रसार और सीमित परमाणु परीक्षण संधि। एक और अपने चैप्टर पहले से जो पहला चैप्टर है शीत युद्ध का दौर, उसके जो बुक है अंत पेज में देखना, ठीक है, लास्ट पेज में देखना, उसमें दे रखा होगा जैसे सामरिक अस्त्र परिशमन वार्ता फर्स्ट, वार्ता सेकंड, सामरिक अस्त्र परिशमन वार्ता फर्स्ट, उनके बारे में थोड़ा और देख के चला जाना कि स्थापना कब हुई थी, प्रमुख कार्य क्या है, प्रमुख देश कौन कौन से शामिल थे, वो आप देख के चले जाना, ठीक है। बाकी तो वैसे मुझे दो इंपॉर्टेंट लग रही है, ये दोनों इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कई बार मैंने करवाया भी है इनके बारे में। इसके बाद है भारत और सोवियत संघ। भारत और सोवियत संघ ने संधि की थी, आप सभी को पता होगा दोस्तों, ठीक है। भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर में। भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर में। तो उस समय दोस्तों भारत ने सोवियत संघ से मदद ली थी, मदद ली थी और भारत ने सोवियत संघ से संधि की थी उन्नीस सौ इकहत्तर में, ध्यान रखना। तो भारत और सोवियत संघ के बीच संधि कब होती है? उन्नीस सौ इकहत्तर में होती है दोस्तों, ध्यान रखना। इसके बाद है गुट निरपेक्ष आंदोलन। देखो गुट निरपेक्ष आंदोलन से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे कि गुट निरपेक्ष आंदोलन का पहला सम्मेलन कब हुआ था। वैसे गुट निरपेक्ष आंदोलन के प्रणेता पूछा जाएगा कि भाई कौन कौन गुट निरपेक्ष आंदोलन के प्रमुख प्रणेता हैं, तो पांच देश है प्रमुख प्रणेता दोस्तों, संस्थापक देश हम कह सकते हैं। युगोस्लाविया के जोसेफ ब्रोज टिटो, भारत के पंडित जवाहरलाल नेहरू, मिस्र के गमाल अब्दुल नासिर, इंडोनेशिया के सुकर्णो, घाना के क्वामे एनक्रूमा। दोस्तों याद कर लेना, ठीक है। अब आपको पूछा जाएगा कि जो गुट निरपेक्ष आंदोलन है इसका पहला सम्मेलन कब हुआ था, तो गुट निरपेक्ष आंदोलन को पहला सम्मेलन वे उन्नीस सौ इकसठ के मायने। उन्नीस सौ इकसठ में गुट निरपेक्ष आंदोलन को पहला सम्मेलन वे कहाँ होता है? तो बेलग्रेड में होता है। कितने सदस्य थे? तो पच्चीस सदस्य थे। अब आपको पूछा जाएगा कि गुट निरपेक्ष आंदोलन का चौदहवां सम्मेलन कब हुआ था, तो चौदहवां सम्मेलन हवाना क्यूबा में हुआ था, हवाना क्यूबा में, ठीक है। इसमें कितने सदस्य थे चौदहवें सम्मेलन में? तो एक सौ सोलह सदस्य थे, एक सौ सोलह सदस्य, हाँ बिल्कुल एक सौ सोलह सदस्य थे चौदहवें सम्मेलन में, और पंद्रह पर्यवेक्षक देश के थे, ठीक है। ये प्रमुख आपको ध्यान रखना, दो हज़ार छह में होता है हाँ एक सौ चौदहवां सम्मेलन दो हज़ार छह में हवाना क्यूबा के अंदर। इसके बाद गुटनिरपेक्ष आंदोलन का अठारहवां सम्मेलन होता है दो हज़ार उन्नीस में अजरबैजान में, जिसमें एक सौ बीस सदस्य देश के थे और सत्रह पर्यवेक्षक देश के थे। अब आपको प्रश्न पूछा जाएगा कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन में कितने सदस्य हैं, तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन में वर्तमान में एक सौ बीस सदस्य हैं दोस्तों, अच्छे से याद कर लेना, ठीक है। आ रही ना बात समझ में दोस्तों? रट्टा लगा लो अच्छे से, इनको याद कर लीजिएगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि भैया है जैसे कि जैसे रट्टा कर लो, मेरा रट्टा, मैं रट्टा रट्टा कहता हूँ दोस्तों, बार बार रट्टा, तो इसके पीछे उद्देश्य मेरा यही है भाई रटो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ नहीं रटो, रटो लेकिन समझ के रटो, ऐसे नहीं डायरेक्ट रट लियो है जैसे कि जैसे, तो फिर तो भूलना है ये, समझ के रटो, कभी भी नहीं भूलोगे दोस्तों अच्छे से, ठीक है। इसके बाद है सिंधु जल संधि, आपको पता होगा सिंधु जल संधि किस किस के मध्य हुई, भारत और पाकिस्तान, भारत और पाकिस्तान के तो बीच हुई थी दोस्तों, भारत और पाकिस्तान, भारत और सोवियत संघ के बीच ये हो गई थी उन्नीस सौ इकहत्तर में। हाँ ये हुई भारत और पाकिस्तान के बीच, भारत और पाकिस्तान के बीच दोस्तों सिंधु जल संधि हुई थी, ध्यान रखना, भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी संधि हुई थी, सिंधु जल संधि हुई थी। अब आप कहेंगे भाई हमें तो पूछते नहीं हो प्रश्न, एक प्रश्न हमें भी पूछो। बिल्कुल दोस्तों, वीडियो समाप्त होने के बाद मुझे कमेंट में देना कि भारत सिंधु जल संधि कब हुई थी, इसका आंसर मुझे कमेंट में देना सब, ठीक है। आगे देखते हैं, स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री पूछा है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो मौलाना अब्दुल कलाम आजाद, मौलाना अब्दुल कलाम आजाद, मौलाना अब्दुल कलाम आजाद, मौलाना अब्दुल कलाम आजाद, ये कौन थे भाई? मौलाना अब्दुल कलाम आजाद ये स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे। वेरी इंपॉर्टेंट है प्रश्न पूछ लीजिए। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। शिक्षा मंत्री मौलाना अब्दुल कलाम आजाद, ठीक है। उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल। इसके बाद संपूर्ण क्रांति का आह्वान किसने किया था? तो जयप्रकाश नारायण जी ने। जयप्रकाश नारायण ने दोस्तों संपूर्ण क्रांति का क्या किया था? आह्वान किया था, ठीक है। तो ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है। अब जो आगे मैंने लिया है वो लिया है संयुक्त राष्ट्र संघ। कौन ने जाने संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में? बताओ, कौन नहीं जाना संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में? सब जानो नहीं जानो? ध्यान रख लेना दोस्तों, रट्टा लगा लेना अच्छे से समझ ले, समझ के। मैं बात कर रहा हूं संयुक्त राष्ट्र संघ की, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ की, संयुक्त राष्ट्र संघ से रिलेटेड जितना भी प्रश्न बन जाए नहीं वो सब मैं बता रहा हूं। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को हुई थी, पहली बात। दूसरी बात, संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य भारत कब बनता है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना चौबीस अक्टूबर को होती है, तो इसके छह दिन बाद तीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को संयुक्त राष्ट्र संघ का भारत सदस्य बनता है। संयुक्त राष्ट्र संघ में कितने सदस्य हैं? तो संयुक्त राष्ट्र संघ में एक सौ तिरानवे सदस्य हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ का जो मुख्यालय है वो बताओ, तो संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय न्यूयॉर्क, अमेरिका के अंदर न्यूयॉर्क, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ में बताओ कितने अंग है संयुक्त राष्ट्र संघ में? तो संयुक्त राष्ट्र संघ में प्रमुख छह अंग है दोस्तों। कौन कौन से हैं? सुरक्षा परिषद, सचिवालय, महासभा, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, न्यायिकता परिषद और आर्थिक और सामाजिक परिषद। इस तरीके से संयुक्त राष्ट्र संघ में छह अंग प्रमुख माने गए हैं।
अब दोस्तों प्रश्न पूछा जाएगा कि संयुक्त राष्ट्र संघ के छह अंगों में सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? तो महासभा। कौन है? महासभा। संयुक्त राष्ट्र संघ का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? महासभा। ठीक है, अब आप कहेंगे भाई महासभा कौन है, सुरक्षा परिषद है। अरे सुरक्षा परिषद कौन है यार, थे कितना समझो भी कौन नहीं। ठीक है, मैं समझा रही हूँ, महासभा है सुरक्षा परिषद को सब महत्वपूर्ण अंग। ठीक है, तो प्रश्न ए बन सके, ध्यान रखना। अब दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ में सुरक्षा परिषद, मैं बात करता हूं सुरक्षा परिषद की। सुरक्षा परिषद के कार्य पूछे जाते हैं कि सुरक्षा परिषद के क्या कार्य है। तो सुरक्षा परिषद के क्या कार्य है? सुरक्षा करना, शांति स्थापित करना, ठीक है, शांति भंग करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करना, वो सुरक्षा परिषद को कार्य है। सुरक्षा परिषद में दोस्तों बात करें तो पांच स्थायी सदस्य हैं, दस अस्थायी सदस्य हैं। सुरक्षा परिषद में पंद्रह सदस्य, जिनमें दस पांच तो स्थायी है और दस अस्थायी है। पांच स्थायी है, A B C F R, America, Britain, चीन, फ्रांस, रूस, ये पांच स्थायी सदस्य हैं सुरक्षा परिषद में। और जो दस अस्थायी सदस्य हैं वो प्रति आम सभा द्वारा चुने जाते हैं प्रति दो वर्ष के लिए। तो प्रमुख ध्यान रखना है, सुरक्षा परिषद से रिलेटेड भी प्रश्न पूछीजिए। ठीक है, अब क्या बताऊं बताओ, अब संयुक्त राष्ट्र संघ में गलत नहीं होला ना प्रश्न, ये आपको ध्यान रख लेना दोस्तों अच्छे से। ठीक है, आगे देखते हैं प्रमुख नारे। बात करते हैं प्रमुख नारों की। दोस्तों प्रमुख नारा सुनो नहीं सुनो, एक बार बताओ कमेंट करके बताओ, सुनो नहीं सुनो नारा, यस बोलो। बातें तो कमेंट में घना करे भाई, बातें मत किया करो, आंसर देते रहिएगा आप तो फटाफट। बातों में क्या है, कुछ बातें नहीं है। जैसे ट्वेल्थ एग्जाम हो जाएगा तो फिर आप कहाँ चले जाओगे, एक इधर गया, एक इधर गया, एक इधर गया, फिर नहीं मिलेंगे दोस्तों। अच्छे से पढ़ लो, अच्छी प्रतिशत बढ़ेगी, बातों में कुछ नहीं है दोस्तों। देखो, जय जवान जय किसान, जय जवान जय किसान, बोलो जय जवान जय किसान। तो जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री जी ने। क्यों दिया भाई? लाल बहादुर शास्त्री जी। लाल बहादुर शास्त्री जी नारो दियो जय जवान जय किसान। लाल बहादुर शास्त्री जी, लाल बहादुर शास्त्री जी ने क्यों नारो दियो? जय जवान जय किसान, जय जवान जय किसान, ध्यान रख लेना। इसके बाद है जय जवान जय किसान जय विज्ञान। देखो दोस्तों, अटल बिहारी वाजपेयी क्यों क्यों यार अब क्या करनो रह गयो है, जय जवान जय किसान को नारो लाल बहादुर शास्त्री दे दियो, नारो तो मन देनो ही हो। ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी क्यों यार ये नारा तो मैंने मैं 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 देता इस नारे को, तो ये कैसे दे गया, लाल बहादुर शास्त्री जी ने कैसे दे दिया, ठीक है, इनके मन में कैसे आ गए है नारा। तो लाल बहादुर शास्त्री जी ने दिया जय जवान जय किसान। तो अटल बिहारी वाजपेयी क्यों यार पहले मैं देने वाला था इस नारे को, तो अटल बिहारी वाजपेयी क्यों ठीक है कोई बात नहीं, नारा तो मैं यही दूंगा लेकिन इसके पीछे एक शब्द और जोड़ दूंगा। तो दोस्तों जय विज्ञान, पीछे एक शब्द और जुड़ गया जय विज्ञान। तो जय जवान जय किसान जय विज्ञान का नारा किसने दिया था? अटल बिहारी वाजपेयी ने। अटल बिहारी वाजपेयी जी ने कौन सा नारा दिया? जय जवान जय किसान जय विज्ञान। और लाल बहादुर शास्त्री जी ने कौन सा नारा दिया था?
जय जवान जय किसान, ठीक है, आ रही बात समझ में? रट्टा लगा लो दोस्तों अच्छे से, ये तो रटने वाली, ये तो कोई समझने वाली चीजें को नहीं भाई, रट्टा लगा लो अच्छे से। अटल बिहारी वाजपेयी, अटल बिहारी अटल बिहारी अटल बिहारी वाजपेयी, अटल बिहारी वाजपेयी ने कौन सा नारो दियो दोस्तों? अटल बिहारी वाजपेयी ने जय जवान जय किसान जय विज्ञान को नारो दियो। अब देखो इंदिरा हटाओ दोस्तों, क्या करो हो, इंदिरा गांधी जी ने हटाओ, इंदिरा जी ने हटाओ, वो नारो कौन दियो? तो इंदिरा गांधी के विपक्षी यानी विपक्षी गठबंधन, जो विपक्षी गठबंधन था ग्रेड अलायंस, तो ध्यान रखना ग्रेड अलायंस ने नारा दिया था। ग्रेड अलायंस ने कौन सा नारा दिया था? इंदिरा हटाओ, पर इंदिरा ने पर हटाओ। लेकिन इंदिरा ने कहा कि इंदिरा हटाने से काम नहीं चलेगा, मैं तो गरीबी को हटाऊंगी, गरीबी को, गरीबी को। तो इंदिरा गांधी जी ने कौन सा नारा दे दिया? गरीबी हटाओ का नारा। तो गरीबी हटाओ का नारा किसने दिया था? इंदिरा गांधी जी ने दिया था। अब दोस्तों मैं आपको और पूछता हूं, कब दिया इंदिरा गांधी जी ने? कई बार मैंने बताया है, आप बताना दोस्तों, आप देख रहे हैं बहुत इंटेलिजेंट हो, मुझे जरूर बताना इंदिरा हटाओ का नारा इंदिरा गांधी जी ने दिया, कब दिया था मुझे बताना, ठीक है। ध्यान रखना दोस्तों, कमेंट में बहुत कम आंसर आते हैं, मैं कमेंट सभी के चेक करता हूँ, लाइव चैट में नहीं करना है, कमेंट बॉक्स में देना है। एक तो ये मैंने ये पूछा था और एक ये कौन सा पूछा था, ये सिंधु जल संधि वाला, ध्यान रखना। दो प्रश्न मैंने पूछे आपको, रिप्लाई करना मुझे कमेंट में। करो या मरो, अरे भाई पढ़ाई करनी हो तो कर लो, नहीं तो मरो डकनी में नाक डबोन, ठीक है। तो करो या मरो का नारा किसने दिया था? करो या मरो का नारा दिया था दोस्तों, किसने दिया था बताओ फटाफट। करो या मरो का नारा दिया था गांधी जी ने। किसने दिया था? गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था। अच्छे से याद कर लेना। करो या मरो का नारा कौन दियो? महात्मा गांधी जी ने। राष्ट्र के पिता कहा जाता है। गांधी जी ने कहा कि करो या मरो, ठीक है, देश के लिए कुछ करना हो तो पढ़ाई कर लो। करो या मरो का नारा किसने दिया था? अपने महात्मा गांधी जी ने, जिन्हें राष्ट्र के पिता कहा जाता है। आगे बात समझ में, आगे देखते हैं। संपूर्ण क्रांति, ये नारा किसने दिया? जयप्रकाश नारायण जी ने। संपूर्ण क्रांति का आह्वान किया था दोस्तों जयप्रकाश नारायण जी ने, इन्हें नारा दिया था संपूर्ण क्रांति। ये नारा है दोस्तों संपूर्ण क्रांति, ये किसने दिया था? जयप्रकाश नारायण जी ने। आपके दोस्तों मैं ये जो नारे हैं, वैसे तो नारे की कमी नहीं है, बहुत सारे नारे दिए थे, लेकिन जो मेन मेन नारे जो अपनी बुक में दे रखे हैं वो नारे मैंने लिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा जाएगा भारत छोड़ो आंदोलन का नारा किसने दिया था? तो ये अपने महात्मा गांधी जी ने दिया था। भारत छोड़ो आंदोलन का नारा दिया था महात्मा गांधी जी ने उन्नीस सौ बयालीस के अंदर, ठीक है। इसके बाद दोस्तों सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, बताओ किसने दिया था? सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ये नारा दिया था दोस्तों किसने दिया था? मोहम्मद इकबाल। मोहम्मद इकबाल ने यह नारा दिया था, डॉक्टर मोहम्मद इकबाल ने नारा दिया था सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ठीक है।
पूर्ण स्वराज का नारा किसने दिया था? पूर्ण स्वराज का नारा किसने दिया था? पूर्ण स्वराज का नारा दोस्तों बताओ, पूर्ण स्वराज का नारा किसने दिया था? मैंने बता दो फटाफट, किसने दिया था पूर्ण स्वराज का नारा? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने नारा दियो पूर्ण स्वराज को। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कौन सा नारा दिया था? पूर्ण स्वराज का। तो दोस्तों ये प्रमुख हमने देखे प्रमुख मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और इनमें से छोटे प्रश्न भी बनेंगे तो बड़े प्रश्न भी बन सकते हैं। आपको इनको अच्छे से याद करना है दोस्तों। वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी बन सकते हैं, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए वो भी प्रश्न बन सकते हैं, अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न भी बन सकते हैं, ठीक है। ये प्रमुख आपको ध्यान रखना, लघु उत्तरात्मक प्रश्न बन सकते हैं, इनको अच्छे से आप याद कर लेना। ये आपको क्लास कैसी लगी मैंने कमेंट में जरूर बताना दोस्तों, और वीडियो पर नया हो, चैनल पर नया हो तो जरूर सब्सक्राइब कर जाइए दोस्तों, और अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना, ठीक है। चलो मैं थाना मिलूला वापस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, ओके।